योगी कैबिनेट की बैठक में कई प्रस्तावव पर आज मोहर लगी है और यूपी में खेल निती को मनजूरी मिली है खेल विकास प्राधिकरण की स्थापना होगी NCRT स्लेबस को लागू करने का प्रस्ताव मंजूर किया गया आज की कैबिनेट की बैठक में आयोध्या से जुड़ा प्रस्ताव भी आज की कैबिनेट मीटिंग में पास हुआ है तो आज योगी कैबिनेट की हैं बैठक वी बैठक में कई प्रस्ताव पर मुहर लगी है यूपी में खेल निकी को मंजूर ही मिली है इसके लाबा खेल विकास प्राधिकरण की इस्थापना भी की जाएगी NCRT स्लेभस को लागू करने का प्रस्ताव भी मंजूर किया गया है आयोध्या से जुड़ा प्रस्ताव भी आज की बैठक में पास किया गया है तो आज की कैबिनेट की बैठक में कई एहम प्रस्तावों पर मुहर लगी है जिसमें परटन निटी को भी कैबिनेट से मन्जूरी मिली है और आयोध्या के विकास से जुड़ा हुआ भी प्रस्ताव पास हुआ है लगनाओ में योगी कैबिनेट की एहम बैठक में कई प्रस्तावों को आज मन्जूरी मिली है बैठक में OBC आयोग की रिपोर्ट रखी गई खेलनी थी मन्जूरी का प्रस्ताव भी पास बात वहीं खेल विकास प्राधिकरण की स्थापना को लेकर मुहा लगी है और कैबिने में 14 कोसी परिक्रमा मार्गी के चोड़ी करन करने पर भी चर्चा हुई और उसके लिए 200 करोड का फंड रिलिस्क किया जाएगा इसके साथ ही NCRT स्लेवस को लागू करने का प्रस्ताव भी पास हुआ है कि बड़ा हर्सका विसे है कि उत्तापड़िस की कैविट ने उत्तापड़िस खेल नी दो याद टेईज को आस्वी कदी दिया इससे निच्च दूप से खेल पूद को बड़ावा मिलेगा हम गाउं इस तरह तक ओपन जिल से ले करके तमाम तरीके के खेल बिकात अजकर का भी गठन करेंगे टेनल सेंटर भी बनाएंगे निजी अकेडमियों को भी उसमें जोड़ेंगे हम तमाम कॉलेजेज को भी उसमें जोड़ने का काम करेंगे हमें ये रिपोर्ट माननी सरुच नियाले के समच ले जानी होगी माननी सरुच नियाले को दिखाना होगा कि इस तकार की रिपोर्ट आई है और उनके माननी सरोच नहाले के निवदेशों के मुताबिक या उसके अनुसार हम इसमें आगे बढ़ेंगे और इसी कबर पर तमाम और जानकारी के साथ में लखनों से समधाता निखिल हमारे साथ जोड़ गे निखिलाब जो टोटल 21 प्रस्तावों को मनजूरी केबरिट की बैठक में मिली है अधिके कुल 22 प्रस्ताव केबरिट बैठक पे रखे गए थे जिसमें से 20 को मनजूरी मिली है जिसमें सबसे जादा आप देखे तो सिक्षा के च्षेत्र में और डवलप्मेंट के च्षेत्र में प्रस्ताओ थे चाहे वो स्कूलों में जो है न्सियार्टी की जो किताबें उनको पढ़ाने का मामला हो चाहे वो चार जो दिजी विश्विद्याले हैं उनके डवलप्मेंट का मुद्दा हो चाहे आयोध्या से लेकर पूरे उत्रप्रदेश में विकास के खाका खिशने का मुद्दा हो सभी पहलों पर बात हुए उनकों 21 प्रस्ताओं पर कैबिनेट को सहवती बिली सबसे हैं मुद्दा जो पूरी कैबिनेट बैठक में था वो इस बात का था कि उत्रप्रदेश में निकाय चुनाओ कभ होंगे चुकि जो आयोग इसके लिए बनाया गया था उस आयोग ने मुक्यमंत्री हो गया इतनात को कल अपनी रिपोर्ट सम्मिट कर दी और आज इस पर चर्चा होनी थी तो इस पर भी आज चर्चा होई है और चर्चा होने के बाद ये तैक किया गया है कि अब आयोग की जो रिपोर्ट है वो कोट में रखी जाएगी कोट के सामने पेश कुई जाएगी और जिसके बाद जो सरकार है वो अप्रेल और मई में चुनाओ कराने के लिए पूरी तरह से तयार है हाला कि अंतिमने ड़ा कोट को लेना है कि वो जो रिपोर्ट आई है उससे वो कितना सहमय था और किस तरह से चुनाओंगे जिन तमाम बिंदों पर आज बैठक में मन्थन हुआ कुल 22 परस्ताओं रखे गए थे जिसमें से 21 परस्ताओं पर मनजूरी मिली और सबसे जादा अगर किसी मुद्दे पर जो है अगर खास करके कहें निगाथी सरकार की इस कैबिनेट बैठक में यूपी कैबिनेट की बैठक में नई इसक्रैप पॉलिसी पर भी चर्चा की गई निगी स्टेट से खास बाचीट की उतरप्रदेश सरकार में परवहन मंत्री द्याश रंकर सिंग ने बताया कि गाड़ियां इसी हैं जो अभी हमारे टेक्स को जमा नहीं कर पा रहे हैं जिसमें एक लाग शाट-छाट-थाजार गाड़ियां इसी हैं जिन पर आर्सी कट चुका है तो ऐसे लोगों को लाब मिलेगा और हमारे पलूशन कंट्रोल करने में बहुत लाब मिलेगा 30% उसको सबको स्क्रेप किया जाएगा थाने में पड़ी हुई जितनी गाड़ियां हैं कंडम उनको भी स्क्रेप किया जाएगा एक जो है जब पुरानी गाड़ियां स्क्रेप होगी और उसके नई गाड़ियां आएंगी तो एक जो एक हमारे रेजिस्टेशन में इतने तिन जो अभी चल भी नहीं रही हैं लेकिन उन पर टेक्स बढ़ रहा है तो ऐसे आम आदमी को इसका बहुत लाद मिला है।